जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, जनवरी की शुरुआत में ही शुक्र ग्रह का राशि परिवर्तन होने वाला है। 9 जनवरी सुबह चार बजकर चौदह मिनट पर शुक्रदेव मकर राशि से निकलकर अपने मित्र शनि की राशि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। और शुक्र का ये गोचर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण गोचर होगा, क्योंकि ये अपनी मित्र की राशि में जा रहे हैं और मित्र की राशि में शुक्र अधिक बलवान होंगे और अपने पूरे जो उनके पूरे कारक जो गुण हैं उनका प्रभाव इस समय रहेगा। और इस वीडियो में हम बात करें वृश्चिक राशि की, कि वृश्चिक राशि के लोगों के लिए शुक्र का ये जो प्रभाव है ये उनके ऊपर कैसा रहने वाला है। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और पास ही बने घंटी के बटन को दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। वृश्चिक राशि की हम बात कर रहे हैं तो आपकी राशि के लिए जो शुक्रदेव हैं वो आपके सातवें और दसवें भाव के स्वामी हैं और इस गोचर की अवधि के दौरान आपके चौथे भाव में वो आने वाले हैं, यानी ये शुक्र का गोचर आपके चौथे भाव में होगा। चौथा भाव हमारी सुख सुविधाओं का भाव होता है, सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाला भाव होता है। और जो शुक्रदेव हैं वो भी भौतिक सुख साधनों के ही प्रतिनिधि ग्रह माने जाते हैं। तो शुक्रदेव जब ऐसे भाव में आएंगे तो इस भाव में आकर उनका जो आ, काम है वो अधिक अच्छा होगा। ये आपके चौथे भाव में आकर आपके जीवन में सुखों की वृद्धि करेंगे। और केवल इतना ही नहीं, इस समय अगर आपकी माताजी का स्वास्थ्य खराब था, कोई परेशानी चल रही थी, तो आप देखेंगे कि उनके स्वास्थ्य में कैसे दिन पर दिन अनुकूल उनका स्वास्थ्य होता जाता है। घर में आपको सभी तरह की सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी, सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। इस दौरान आप अपने घर के लिए कुछ ऐसी चीज़ें खरीद सकते हैं, जैसे आप कोई नया टेलीविज़न ले सकते हैं, रेफ्रिजरेटर ले सकते हैं, एयर कंडीशनर ले सकते हैं, या फिर घरेलू चीज़ें कुछ ऐसे ही आप अप्लायंस खरीद सकते हैं, क्योंकि ये आपकी सुख सुविधाओं को बढ़ाते हैं और ऐसी ही चीज़ें आप इस समय खरीदने के आपके लिए योग बना हुआ है। इस गोचर के दौरान आप सुख, आपको सुखों की प्राप्ति होगी। आपका जो पारिवारिक जीवन है वो बहुत ही बेहतर रहेगा। आपके परिवार के लोगों में एक दूसरे के प्रति प्रेम बढ़ेगा, प्रेम की भावना रहेगी, जिससे जो आपसी तालमेल है वो बहुत बेहतर बना रहेगा। जो लोग विदेश में रहते हैं उन्हें इस दौरान घर आने का मौका मिल सकता है और इस समय आपके जीवन साथी की तरफ से आपको बड़ा शुभ अवसर प्राप्त हो सकता है। आपके पारिवारिक कार्यक्रमों में इस समय चार चांद लगने वाले हैं। कुछ कार्यक्रम आपके परिवार में इस समय होंगे और अपनी जिम्मेदारी आप बड़े अच्छे से यहाँ निभाएंगे, जिससे सभी को खुशी होगी।
कार्यक्षेत्र में इस दौरान आपकी जो स्थिति है वो बेहद अच्छी रहेगी और कहा जाए तो ये जो गोचर है ये आपके लिए बड़ा ही अनुकूल समय रहेगा। इस गोचर की अवधि में आपका घरेलू खर्च हालाँकि होंगे, लेकिन ये खर्च आपकी भौतिक सुविधाओं को बढ़ाने के लिए होंगे। इस समय जीवन साथी को लेकर भी आप कुछ खर्च कर सकते हैं, लेकिन ये जो खर्च होगा ये आपके लिए खुशियाँ लेकर आएगा, यानी एक ऐसा खर्च भी होगा जो आपको लिए खुशियाँ लेकर आएगा। शुक्रदेव की कृपा से आप इस समय इस गोचर के दौरान आप वाहन खरीदने की तैयारी भी कर सकते हैं, जिससे परिवार में खुशियों की अधिकता रहेगी। अगर आप और अधिक शुक्र के जो फल हैं वो पाना चाहते हैं तो आपको एक पान का पत्ता लौंग डालकर लक्ष्मी माँ को अर्पित करना है शुक्रवार के दिन, जो आपके लिए बहुत अधिक शुभ देर रहेगा। तो दोस्तों, इस गोचर का पूरा लाभ आप उठाएँ, क्योंकि ये गोचर आपके लिए बहुत ही बेहतरीन साबित होने वाला है। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर करें।